हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं शमा और मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए कुछ डीआईवाई या कुछ व्लॉग लेके नहीं आई हूँ। मैं आज आप लोगों के साथ अपने कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने जा रही हूँ, जो जब मुझे covid हो गया था और उस दौरान जो मेरे एक्सपीरियंस रहे और जो मैंने जिन दौर से मैं सरवाइव करके बाहर निकली हूँ और जिन चीज़ों को मैंने एहतियात के तौर पे अपनाया और कैसे मेरी सिचुएशन थी और मैं कैसे इस दौर से निकली हूँ। तो वैसे तो अभी ऐसा हो गया है कि हर तीसरा इंसान को कुछ ना कुछ बीमार है, कुछ ना कुछ उसे प्रॉब्लम हो ही रही है, लेकिन बहुत सारे लोग डर के मारे जा नहीं रहे हैं, अपना चेकअप नहीं करा रहे हैं कि पॉजिटिव आ जाएंगे, ये होगा वो होगा। लेकिन मुझे लगता है कि हमें चेकअप कराना चाहिए। थोड़ी सी भी अगर हमें लगता है कि हमारे अंदर सिम्टम्स है तो हमें जाके चेकअप कराना चाहिए। तो मैं स्टार्ट करती हूँ यहाँ से। ट्वेंटी टू फेब की बात है। तो मेरे हस्बैंड उस समय होली के लिए छुट्टी आए हुए थे, तो मैं पीटीएम में स्कूल गई थी। तो वहाँ अभी जो दौर है इतनी गैदरिंग वगैरह में वैसे तो अवॉइड ही करना चाहिए, लेकिन उस टाइम पे इतने ज़्यादा केसेस नहीं थे और पता नहीं कि स्कूल वालों ने गैदरिंग भी की थी। तो इस पीटीएम में गई थी मैं स्कूल, और वहाँ से दूसरे तीसरे दिन जब मैं आई तो मुझे हल्के से सिम्टम्स आने शुरू हो गए थे। सिम्टम्स भी मुझे क्या आने शुरू हुए, मेरे पैरों में बहुत धीरे, मतलब उस समय तो हल्का था, हल्का हल्का पेन शुरू हो गया और उसके बाद मेरा हल्का हेडेक शुरू हो गया। और तो मुझे लगा नॉर्मल है शायद, क्योंकि जो हमारी फ़ीमेल्स जो प्रॉब्लम होती है मेंस्ट्रुएशन की, तो वो भी मुझे आ, मतलब डेट पास ही थी, तो मुझे लगा शायद इसकी वजह से मेरी बॉडी में हार्मोन्स चेंज हो रहे हैं, इसकी वजह से हो रहा होगा। तो दो तीन दिन जब मुझे बहुत ज़्यादा हो गया, twenty seven, twenty eight, twenty eight तक मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। मैं मुझे इतना पेन होने लग गया था पैर पैर में, मैं रात रात को उठ के जागती थी, चिल्लाती थी दर्द से, और मुझे वो दर्द मेरे दिमाग में इतना हावी हो जाता था कि मुझे सपने में मतलब बहुत बुरे बुरे सपने आते थे। फिर मतलब मैं हर जगह डेड बॉडी या ऐसे ऐसा कुछ ना कुछ देखती थी, कुछ ना कुछ मतलब बुरा बुरा देखती थी, और उन चीज़ों से ना मैं बहुत ज़्यादा डर गई थी। तो मैंने अपने हस्बैंड से बोला कि चलो मुझे समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि मुझे फ़ीवर भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, ना मुझे ऐसा भी नहीं था कि मुझे स्मेल नहीं आ रही है या भूख नहीं लग रही है या मुझे कफ हो, मुझे कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी। तो मैंने सोचा शायद हीमोग्लोबिन का मेरा कुछ प्रॉब्लम है, तो चलो एक बार चेकअप करा लेते हैं, एक बार जाके दिखा लेते हैं। तो हम लोग गए एम एच में, और यहाँ से आधा घंटा दूर है जहाँ मैं रहती हूँ। और वैसे भी देहरादून टॉप टेन में अभी आज के डेट में टॉप टेन में आ गया है। यहाँ इतनी ज़्यादा केसेस आ रहे हैं इधर अब, और अभी यहाँ पूरा लॉकडाउन हो रखा है। तो हम लोग फिर निकले यहाँ एम एच गए और हम लोगों ने वहाँ डॉक्टर को दिखाया। तो डॉक्टर ने कहा सिम्टम्स तो नहीं है, लेकिन फिर भी देख मतलब आप एक बार चेकअप करा, मतलब अपना ये covid टेस्ट करवा दो। तो हमने वहाँ टेस्ट करवाया और तो रिपोर्ट आनी थी दूसरे दिन और लेकिन हमारे वहाँ जानने वाले थे क्योंकि मेरे हस्बैंड भी इसी फील्ड से हैं। तो फिर उन्होंने उन्होंने हमें जैसे हम घर आए थे, फिर शाम को उन्होंने, वैसे मैं पूरी श्योर थी कि मुझे नहीं है covid क्योंकि मुझे इतना मतलब इतने सिम्टम्स नहीं थे मेरे अंदर। तो शाम को जैसे ही उन्होंने बताया कि पॉजिटिव है ये सो करके, जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस होती है, जो इस चीज़ में ड्यूटी करते हैं वो कॉल करने लग गए क्योंकि हमने नंबर दिया था कि ये है होम क्वारंटाइन हो जाओ ये सो करके। तो जब मुझे पता चल गया, हालांकि मैं पहले से ही थोड़ा प्रिकॉशन रख रही थी और जो मैंने टेस्ट भी केवल इसीलिए कराया था क्योंकि घर में बच्चे हैं तो एहतियात थोड़ा रखनी पड़ती है। तो उसके बाद मैं मैंने अपने को आइसोलेट कर लिया और मैं चौदह दिन क्वारंटाइन हो गई बिल्कुल एक अलग ही अलग रूम में। और अपना जो भी था मैंने सामान जो भी जो मतलब पानी की जो जो केटल थी गर्म पानी वाली और अपनी जो भी ज़रूरी सामान था मैंने अपने रूम में ले लिया था ताकि मैं इन मतलब घर के संपर्क में ना रहूँ ज़्यादा। और अपने को मतलब काफ़ी दिन मतलब ये कि मुझे इस चीज़ से गुजरना था तो मैंने अपने को mentally प्रिपेयर कर लिया था। और दूसरा मेरे घर वाल घर मतलब काफ़ी दिन से जैसे बीमार थी तो मेरे मम्मी लोगों का कॉल आ रहा था, उनको मालूम था कि इसकी तबीयत ख़राब थी ये सो करके। तो पर ऐसा नहीं है मैंने उन लोगों को बताया। कभी होता ना हम लोग सोचते हैं कि हम दूसरों को ना बताएं या अपनी फैमिली वालों को ना बताएं, वो परेशान हो जाएंगे, लेकिन मुझे लगता है कि आ, हमें उन्हें बताना चाहिए। एक हमारे जो हमारे अपने होते हैं वो लोग ही हैं जो हमें बार बार कॉल करके पूछते हैं तुम कैसे तुम कैसे हो। तो उस समय ये फ़ील होता है कि हम लोग उनके लिए कितने ज़रूरी है। तो मेरी जो फ्रेंड्स थी, एक दो फ्रेंड्स थी जो मेरे घर आती थी, मैंने उनको कॉल करके मना कर दिया था कि मेरे घर मत आना, ऐसा ऐसा है। जो मेरे मतलब जहाँ जहाँ मुझे ज़रूरी था मैंने वहाँ बता दिया था और मैं खुद क्वारंटाइन हो गई। उसके बाद मैं हर दूसरे दिन मेरे घर से फ़ोन आता था, मम्मी का, पूरी फैमिली का, भाई का, भाभीियों का, हर दूसरे तीसरे दिन वो लोग मेरा हाल चाल पूछते थे। तो और दूसरा ये कि कुछ टाइम पहले मेरे बड़े भैया को हुआ था तो उनकी हालत बहुत ख़राब हो गई थी, वो मैक्स में चार पाँच दिन एडमिट रहे थे। तो पापा लोग डर रहे थे कि कहीं इसकी भी हालत ऐसी ना हो जाए। भैया बहुत ज़्यादा, भैया के अंदर वीकनेस हो गई थी, भैया को थोड़ा ऑक्सीजन वगैरह उसकी प्रॉब्लम भी हो रही थी। तो लेकिन मैं सच बताऊँ, पता नहीं ऐसी कौन सी शक्ति है, बोलूँगी मेरे माता पिता का आशीर्वाद या उन लोगों की कुछ गुड विशेज़ या ब्लेसिंग्स थी मेरे साथ कि मैं बहुत स्ट्रॉन्ग थी, मैं इतनी पॉजिटिव थी, दिमाग से मैं बहुत पॉजिटिव, जबकि मेरा हीमोग्लोबिन भी बहुत कम रहता हमेशा, लेकिन मेरे अंदर जो मैं दिमाग से मैं बहुत स्ट्रॉन्ग थी। तो उसके बाद मैंने फिर मतलब जो भी था गाइडलाइंस थी वो फॉलो की गवर्नमेंट की। मेरे घर में मेरे हस्बैंड खुद इसी लाइन से, तो उन्होंने पूरी एहतियात रखी।
वो लोग बच्चों ने, हस्बैंड ने बहुत मेरी बहुत केयर की, खाना पीना जो भी है मुझे टाइम टाइम पे पहुंचाते थे। ऐसा नहीं है कि मैं उन चीज़ों से मैं मतलब कभी कई बार मैं बहुत डिप्रेस भी हुई, क्योंकि जब बॉडी में जब बहुत पेन होता है तो जब वो वो पेन इतना पेन होता है कि क्या पता मेरे पैरों में इतना दर्द होता था, वो मुझसे सहन नहीं होता था। मैं कितनी कितनी बार लिटरली रोने लग जाती थी, बहुत बुरी तरह रोने लग जाती थी, क्योंकि वो दर्द मुझसे सहन नहीं होता था। लेकिन फिर भी मैंने अपने को बहुत स्ट्रॉन्ग बना के रखा। सबने मुझे बहुत कोऑपरेट किया, मेरे हस्बैंड ने मेरा बहुत ख्याल रखा, तो मेरे पैरों में मालिश करते थे, बहुत मालिश करते थे। रात बच्चे कब जब मैं कुछ दिन और ठीक हो गई तो यहाँ तक कि जब मेरा इतना दर्द होता था बच्चों से रहा नहीं जाता था, वो, वो उन्होंने भी बाद में जब मैं ठीक भी हो गई तो वो लोग भी बहुत बाद तक मालिश करते थे। अभी तक मेरे हल्का पैरों में अभी तक भी दर्द होता है, क्योंकि ये वीकनेस इतनी जल्दी अभी मेरी गई नहीं है। और मैं दूसरा बता दूँ, ये वायरस इसको बिल्कुल हल्के में ऐसे ही मत लेना, क्योंकि ये हमारी बॉडी में तो साइड इफ़ेक्ट छोड़ के जा रहा है। हमारी जो वीकनेस है ना वो जल्दी से जाती नहीं है। जब वीकनेस जल्दी से जाती नहीं है तो इंसान ना काफ़ी डिप्रेस हो जाता है। तो और दूसरा खासकर मेरे जैसे लोग, मैं बहुत इमोशनल हूँ। मैं टीवी में सीरियल देखते देखते या कुछ ऐसा इमोशनल सीन देखते देखते रोने लग जाती हूँ। मैं इतनी भावुक इंसान हूँ, मैं क्या बताऊँ, मैं दूसरे का दर्द देख नहीं पाती हूँ। मतलब बस मेरे घर में तो सब मुझे बोलते हैं कि बस मेरे आंसू आंखों में ही रखे रहते हैं। मैं किसी का दर्द नहीं देख पाती हूँ, किसी को कोई मेरे सामने रो रहा तो उसे देख के रोने लग जाती हूँ। बहुत ज़्यादा इमोशनल, बहुत ही भावुक इंसान हूँ मैं। और बस इसीलिए मैं काफ़ी टाइम फिर पूरा जो भी था, मैं मैंने अपना एक रूटीन बना लिया था। अपना काढ़ा वगैरह मुझे मिलता था पीने के लिए, प्रॉपर मेरा ध्यान रखा गया। मुझे मुझे अकेला फील ना हो, मेरे घर से मुझे बार बार फ़ोन आते थे। मेरी मम्मी, मेरे पापा, सब लोग मुझे बहुत, मुझे उनसे मुझे बहुत पॉजिटिव वाइब्स आती थी। जो मेरी फ्रेंड हैं, एक दो फ्रेंड हैं, स्पेशली अलका, उसने वो मुझे, मैं क्या बताऊँ उसका, उसने मुझे बहुत ज़्यादा मुझे कॉल करके मुझे बहुत मोटिवेट करती थी। और ये चीज़ें होता ना कभी-कभी, जब ऐसे टाइम पे जो हमारा अच्छा दोस्त होगा वो हमेशा हमें सपोर्ट करेगा, वो हमेशा हमारे साथ रहेगा, हमें मतलब हमारे लिए खड़ा रहेगा। तो यहीं पर दोस्ती का पता चलता है, यहीं पर हमारे अपने उनका पता चलता है कि हमारे जो हमारे अपने हैं वो यहीं पर पता चलता है। तो बस मैं आप लोगों के साथ ये इसलिए शेयर कर रही हूँ कि आप लोग पूरा एहतियात रखा करो, ये हल्के में मत लेना इस वायरस को। और दूसरा मैं आप लोगों के साथ एक बोल रही, एक बात बोल रही हूँ, दिमाग से, दिमाग से बहुत स्ट्रॉन्ग रहना। ये दिमाग अगर हमने अब एक बार अपने अपने को डिप्रेस कर लिया या हम थोड़ा मानसिक तनाव हमें हो भी गया और हम उस चीज़ से अगर उबर नहीं पाए तो वो मानसिक तनाव हमारी बॉडी पे हावी हो जाता है। और अभी और ख़ासकर अभी ऐसे टाइम पे ऐसा होता है कि माहौल भी ऐसा है, लोगों की भी गलती नहीं है, लोग भी जब मैं ठीक भी हो गई थी लोग मेरे संग ऐसे बिहेव करते थे जैसे कि मुझे पता नहीं क्या हो गया था। तो मैं ये बोल रही हूँ गलती उनकी भी नहीं है, गलती जो अभी चल रहा है, जो अभी लोगों की हालत हो रही है उस चीज़ की है। वो लोग डरे हुए हैं तो उन लोगों का भी ये सब मुझे बुरा नहीं लगा उस टाइम पे कि हाँ ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं। ठीक है, सिचुएशन ही ऐसी है, क्या कर सकते हैं।
तो मैं बस, मैं आप लोगों से यही बोलना चाहती हूँ कि इस दौर मतलब अपने ऐसे लोगों से बात करें जिनसे मिलने, जिनसे बात करने में तुम्हें खुशी होती है, जो तुम्हें पॉजिटिव वाइब्स देते हैं। और बहुत सारी पोस्ट आती रहती थी फेसबुक में, व्हाट्सएप में, लोग डालते रहते हैं तरह तरह के, कोई मोटिवेट करता रहता है, कोई कोई इसके हालात बता रहा है। ये महामारी बहुत ही ख़राब ऐसी जो महामारी जो अभी आई है, लोगों कितने मेरे जानने वाले हैं जिनको मैं जानती थी, यंग यंग, वो लोग उन उनके बारे में भी सुन के बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। और अभी मुझे लगता है हर कोई दूसरा इंसान घर में, जैसे यहाँ पूरा लॉकडाउन है, हर कोई दूसरा इंसान ऐसे में डिप्रेस हो जाता है और बहुत अब हो जाता है, नेचुरली है, आसपास सुन रहे हैं, हर कुछ ना कुछ किसी का कुछ ना कुछ सुन रहे हैं, बुरा सुन रहे हैं, तो डिप्रेस होना लाजमी होता है। लेकिन मुझे लगता है ऐसे में ये चीज़ें अपने पे, और कभी ये मत समझिए कि ये हमारा आखिरी दिन है, ये आखिरी दिन नहीं है। हमेशा अपने अपने को पॉजिटिव रखिए। और ख़ासकर ऐसे टाइम पे तो बिल्कुल मत सोचना जब कभी तुम्हें बीमार हो या कुछ है, जब तक तुम्हारा लास्ट, तुम्हारा जाने का दिन नहीं आया होगा तब तक तुम कहीं नहीं जाओगे, तुम्हें कुछ नहीं हो सकता। और ये ये मत सोचना कि बस अब मैं बीमार हूँ, मेरी बॉडी में और कोरोना से इतने सारे लोग मर रहे हैं तो शायद मेरा भी पता नहीं क्या होगा, या पता नहीं मैं अब रहूँगी या नहीं रहूँगा, जो भी है, ये चीज़ें अपने पे हावी मत होने दीजिए। आप अपने फैमिली के लिए, उनके लिए आप बहुत ज़रूर, बहुत मायने रखते हो आप अपनी फैमिली के लिए। आप लोग आप लोग को नहीं पता, जो इंसान तो चला जाता है लेकिन आपके पीछे वो वो लोग उस दर्द से हमेशा जूझते रहेंगे। अपने को मोटिवेट कीजिए, अब इस बीमारी को अपने पे हावी मत होने दीजिए। मैं सच बताऊँ, मेरी मुझे बहुत पेन था, मुझे बहुत प्रॉब्लम से गुजरना पड़ा, मैं डिप्रेस भी हो जाती थी कितनी बार, लेकिन मैं म्यूज़िक सुनती थी ऐसे टाइम पे, कुछ ना कुछ महामृत्युंजय जप या कोई भी अच्छा म्यूज़िक जो मुझे सुकून देता, वो म्यूज़िक सुनती थी। कभी कभी मतलब जैसे बच्चे ना बगल में ही फ़ोन कर लेती थी, उनसे बातें करती थी, वो लोग मुझे बहुत मोटिवेट करते थे। और फैमिली के साथ रहो तो ऐसा लगता है कि हाँ फैमिली आस-पास ही है। तो इन चीज़ों ने मेरे आस-पास एक बहुत ही पॉजिटिव वाइब्स बनाई, जो मुझ जिसने मुझे ठीक होने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। मैं बहुत एक रही, मतलब शुरू से मैं एक अच्छी बेटी रही हूँ, जैसे मेरे पेरेंट्स मुझे बोलते हैं, सॉरी, शायद उसका फल मुझे मिला जो भी है, उनके आशीर्वाद, उनकी ब्लेसिंग्स मेरे साथ थी। और क्या बोलूँ, अब जब इंसान ठीक भी हो जाता है उसके बाद जब इधर उधर का सुन रहा है तो थोड़ा कभी-कभी मैं भी सुनती हूँ तो मुझे बुरा लगता है, जो लोग जल्दी से हिम्मत हार रहे हैं और हाँ, उन लोगों के साथ मतलब एकदम छोड़ दे रहे हैं कि हाँ अब कुछ नहीं हो सकता, ये अब बस आखिरी दिन है। तो उन लोगों के लिए सोच के बुरा लगता है कि अभी ऐसा फील होता है कि काश मैं उन लोगों के पास जा जा के उन्हें मोटिवेट करूँ, उन्हें बोलूँ कि ऐसा कुछ नहीं है, लड़ो, तुम्हें फ़ाइट करना है। इस चीज़ से अगर तुमने फ़ाइट कर लिया तो तुम एक फ़ाइटर बन जाओगे, तुम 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 ज़िंदगी में किसी भी मुसीबत का सामना आराम से कर सकते हो। अभी हमें लड़ना है अपने दिमाग से, अपने दिमाग को स्ट्रांग बनाना है, उसको पॉजिटिव बनाना है, अपनी सोच को हमेशा सकारात्मक रखना है। और मैं ऐसे लोगों के लिए भी बोलना चाहती हूँ जो लोग अभी इतने मेरे जानने में हैं, मेरे भाई के दोस्त हैं, मेरे भाई हैं छोटे हैं, वो लोग इतना हेल्प कर रहे हैं लोगों की, जैसे उसमें अमित हैं, मोनू रावत है, ये लोग बहुत मतलब हैं उधर, इतनी हेल्प कर रहे हैं लोगों की बढ़ चढ़ के। मुझे इन लोगों को देख के इतना प्राउड फील होता है, बहुत ज़्यादा प्राउड फील होता है। आप लोग भी ऐसी चीज़ें करिए जो हमें मोटिवेट करे और जो महामारी का दौर चल रहा है ऐसे में अगर हम दूसरों की मदद करेंगे तो मुझे लगता है इससे बड़ा पुण्य कुछ नहीं होगा। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इतने नेगेटिविटी या इतने नेगेटिव होते हैं ना, वो किसी की हेल्प करेंगे, दस बात सुना भी देंगे कुछ, और जो कर रहा है उसको भी वो उससे भी दूर दूर भागेंगे। क्योंकि मैंने ऐसे भी देखा जो हेल्प कर रहा है उससे भी दूर भागते हैं। आप लोगों को ऐसे लोगों को इग्नोर करना है और ऐसे लोगों को देखो जो तुम्हें प्रोत्साहित कर रहे हैं, जो तुम्हें आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट कर रहे हैं। और किसी की हेल्प करने से जो खुशी मिलती है वो वो उससे बढ़ के कुछ कीमती कुछ है ही नहीं, कुछ उसकी कोई कीमत ही नहीं है। तो बस ये मेरा एक्सपीरियंस था। और जो मैंने उस दौरान जो मैंने मेडिसिन ली थी, तो स्टार्टिंग के दौर में मैं एमोक्सी खा रही थी, तो लेकिन जब मेरे हस्बैंड आए तो उन्होंने बोला कि एमोक्सी से मतलब नहीं, एजिथ्रोमाइसिन खाओ। तो मैंने एजिथ्रोमाइसिन वैसे डॉक्टर के पास जाने से पहले ही शुरू कर दी थी। तो मैं 500 सौ एम जी की एजिथ्रोमाइसिन मेरे हस्बैंड मेडिसिन वैसे भी अपने साथ थोड़ा बहुत हम घर पे भी रखते हैं और लेके भी आए थे। तो मैंने 500 सौ एम जी की एजिथ्रोमाइसिन ली थी, साथ में पेंटाप्रोजोल लिया था ताकि गैस ना हो, एसिडिटी ना हो। और फिर मल्टीविटामिन्स, विटामिन सी, ये टैबलेट मैं कंटिन्यू ले रही थी। और खाने में नारियल पानी, मैंने बहुत ज़्यादा नारियल पानी पिया, अपने खाने का पूरा ध्यान रखा टाइम टाइम पे, और जितना हो सके आप ऐसे टाइम पे प्रॉपर खाना खाइए और अपने पे विश्वास रखिए, आप लोग जल्दी ठीक हो जाएगा, मोटिवेट रहिए। और जो ये महामारी आई है ये एक हमारे लिए अनुशासन लेके आई है और हमें ये बताने आई है कि पर्यावरण पे जो हम लोगों ने जो अत्याचार कर लिए थे उनको कैसे दोबारा हम लोग कैसे पर्यावरण का संरक्षण करें, कैसे दोबारा से हम लोग जागरूक हों। जो पुरानी जो प्राचीन जो हमारे हरियाली थी, हरे भरे थे और जो हम लोगों ने इतना ज़्यादा मानव ने विकास के क्षेत्र में इतना ज़्यादा आगे बढ़ गया कि उसने बिल्कुल प्रकृति का बिल्कुल ही तहस नहस कर दिया था। तो हमें इन चीज़ों के लिए जागरूक होना है, हमें अनुशासित होना है, योगा को अपनाना है और ये महामारी हमें बहुत कुछ सिखा के जाएगी और हम जिससे हम लोग बहुत अनुशासित हो पाएंगे, हमारे रहन सहन में बदलाव आएगा, हम पर्यावरण को ज़्यादा अच्छे से उसकी केयर, उसके कैसे संरक्षण करना है, उसको कैसे संरक्षित करें, उसके बारे में हम लोग ज़्यादा जागरूक होंगे। तो उस चीज़ ये चीज़ें ध्यान रखनी है और बस आप अपना ध्यान रखिएगा और सतर्क रहें, मास्क पहनिए, सैनिटाइज़ यूज़ कीजिए। कोई कोरोना पॉजिटिव है या कोई पेशेंट है तो उससे बात कीजिए, ऐसे इंसान को मोटिवेट कीजिए और अपनी सावधानी के साथ सावधानी पूरी बरतें, दूसरों की हेल्प करें और अपना खुद का ध्यान रखें। बाहर कम से कम निकलें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तभी निकलें।
और जो लोग मेरे पास थे उन्होंने तो मेरा ध्यान रखा ही, जो लोग मुझसे बहुत दूर थे जैसे मेरी बहन और मेरे भतीजे, वो लोग भी मेरे लिए बहुत वरीड रहते थे। और मैं स्पेशली सबको थैंक्स बोलती हूँ, आप लोगों को भी थैंक्स बोलती हूँ। आप लोग मेरे इस यात्रा के प्रतिभागी बने, इस जर्नी को सुनने में आपने इंटरेस्ट लिया। और अब मैं यहाँ पर ही ये अपनी जर्नी, ये जो कहानी है इसे यहीं पर ख़त्म करती हूँ। और thank you, thanks for watching. आप लोग अपना ध्यान रखिएगा।